rajya sabha के सभापति जगदीप धनखड़ ने शनिवार को रालोद प्रमुख जयंत चौधरी के खिलाफ टिप्पणी के लिए जयराम रमेश की खिंचाई करते हुए कहा कि कांग्रेस सदस्य अपने कदाचार के लिए rajya sabha में रहने के योग्य नहीं है। इस दौरान रमेश ने कुछ खास टिप्पणियां की, हालांकि हंगामे के कारण वो सुना नहीं जा सकी। जयंत सिंह को उनके दादा और पूर्व प्रधानमंत्री chodhary charan singh ko Bharat Ratn दिए जाने के मुद्दे पर सदन में बोलने की अनुमति देने के धनखड़ के फैसले पर कांग्रेस ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की, जिसके बाद विपक्ष और सत्तापक्ष के बीच तीखी नोकझोंक हुई।